नमस्कार दोस्तों, मैं Sujeet Kumar Singh advance Excel training centre से आपका स्वागत करता हूं हमारे इस वीडियो tutorial में। और आज हम बात करने जा रहे हैं Tableau में data कनेक्शंस और data कनेक्शंस के टाइप के बारे में। जैसे कि उससे पहले हमने बताया था कि किस तरीके से आप Excel या किसी और डेटाबेस को एक Tableau में कनेक्ट करेंगे। तो मेरे पास एक data है टी data, जिसमें सिटी है, नेम है, सेल्स है। तो जब हम इसको Tableau में लोड करते हैं, जैसे हमने Microsoft Excel को सिलेक्ट किया और यहाँ पे हमने अपने जिस लोकेशन में data है हमारा उस लोकेशन में चले गए, सिलेक्ट किया, ये data हमारा कनेक्टेड हो गया, राइट। तो जब भी हम data कनेक्ट करते हैं तो हमारे पास यहाँ कनेक्शन में दो तरह आता है, लाइव एंड एक्सट्रैक्ट। तो दोनों में क्या डिफरेंस है यही हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं। तो हम पहले लाइव को छोड़ देते हैं और हम शीट पे जाते हैं, अपने रिपोर्ट्स को क्रिएट करते हैं। जैसे कि यहाँ पे देखिए हमारे पास नेम्स है और सिटी है और यहाँ देखिए हमारे पास सेल है। तो मैंने सिटी को यहाँ रखा और सॉरी ये जियोग्राफिकल डाटा हो गया, data आ गया, मैं नॉर्मल data रखता हूँ, data data wise, okay. उसके बाद हम यहाँ पे आ, हमारा जो नेम है, नेम को हम कॉलम में रख देते हैं। तो मेरे पास इस तरह का data बना हुआ है, राइट। क्योंकि ये लाइव है, मतलब कि अगर हम Excel में कोई चेंज करते हैं, जैसे मैं Excel में एक नया सिटी मुजफ्फरपुर, जो कि मेरा होम सिटी है, वो मैं यहाँ डाल देता हूँ मुजफ्फरपुर, और नेम मैं डाल देता हूँ सूर्या, और सेल हम यहाँ पे पाँच सौ देते हैं। और जस्ट हम फाइल को सेव करते हैं। उसके बाद जब आप यहाँ आएंगे तो यहाँ पे आपको मुजफ्फरपुर नहीं दिख रहा है, ना सूर्या दिख रहा है। तो मैं यहाँ जस्ट राइट क्लिक करूंगा और रिफ्रेश करूंगा। जैसे आप रिफ्रेश करेंगे यहाँ देखिए सूर्या आ गया और हमारा मुजफ्फरपुर सिटी भी आ गया। तो लाइव data में बेनिफिट क्या होता है कि जैसे आप अपने data शीट को चेंज करते हैं, उसको सेव करते हैं, जैसे यहाँ आप रिफ्रेश करेंगे, जैसे पिवट पे भी रिफ्रेश करते थे, आपका data ऑटोमेटिक ऐड हो जाएगा। बट पिवट में क्या प्रॉब्लम थी कि रेंज को बार बार हमें इंक्रीज करना पड़ता था, बट यहाँ रेंज इंक्रीज करने की जरूरत नहीं, ऑटोमेटिकली वो जैसे ही बढ़ेगा घटेगा यहाँ पे वो पिक कर लेता है। तो लाइव data, लेकिन लाइव data का प्रॉब्लम क्या होता है कि एक थोड़ा सा स्लो चलता है, क्योंकि जब भी आप उसको रिफ्रेश करते हो उसको लोड करता है। और data आपका लाइव है वो देखने का दो तरीका है। पहला तो आप जब data सोर्स पे जाते हैं तो यहाँ आपको लाइव दिखता है, और आप सीट पे जब रिपोर्ट शीट पे आते हैं तो आपको यहाँ सिंगल सिलेंडर दिखता है। It means ये लाइव data है, लाइव कनेक्टेड विद data है।
बट अगर आप इसी में एक्सट्रैक्ट पे क्लिक करते हैं, एक्सट्रैक्ट मतलब क्या हुआ कि इसने data को कॉपी करके इसके tableau की प्रॉपर्टी में सेव कर दिया है, राइट। तो tableau के अंदर सेव कर दिया है। उसके बाद अगर हम शीट पे आते हैं, जब हम शीट्स पे आते हैं, लाइव की जगह पे एक्सट्रैक्ट करते हैं, हाँ एक्सट्रैक्ट करने के बाद फिर हम यहाँ शीट पे आते हैं, यहाँ शीट में सेव करना पड़ता है, सेव मांगता है। अब यहाँ पे देखिए टू सिलेंडर हो गया, मतलब कि ये हमारा एक्सट्रैक्ट data है। और इसमें आप कुछ चेंज करेंगे अपने सिटी में तो चेंज नहीं होगा। चेंज करने के लिए आपको यहाँ राइट क्लिक करके यहाँ एक्सट्रैक्ट में जाके रिफ्रेश करना पड़ेगा। अब दोनों में क्या प्रॉब्लम समझ लीजिए। अगर आपने एक्सट्रैक्ट कर लिया तो data को कॉपी करके इसने सेव कर दिया, तो इसकी एक तो प्रोसेसिंग जो है वो फास्ट हो जाती है। जैसे जैसे आप data डालेंगे, देखा आपने data डाला तो थोड़ा, थोड़ा सा टाइम लिया था, तो किसी भी तरह का टाइम नहीं लेगा वो आपका इस पे स्टैक data पे आपका फास्ट फास्ट वर्क करेगा। बट आपका टाइम कब लेगा, जब आप उसको रिफ्रेश करते हैं तब वो टाइम कंज्यूम करता है थोड़ा सा, क्योंकि जब आप रिफ्रेश करोगे तो फिर वो data को कॉपी करके tableau के उस data प्रॉपर्टीज में सेव करेगा। बट लाइव data में ऐसा नहीं होता है। तो जब भी आप data कनेक्ट कनेक्शन करते हैं Excel या किसी अदर सोर्सेज से, तो लाइव और एक्सट्रैक्ट को आप देख लेंगे। और एक्सट्रैक्ट data ये बताता भी है कि कब ये अपडेट हुआ हुआ है, पुराना data है या नया नया data है, ये आपको यहाँ बताते रहता है। तो ये एक अच्छा फीचर्स है, इसमें आप इस पे इसी तरह से प्रैक्टिस कीजिए और आपको यूज करके देखिए। अगले वीडियो में और भी tableau के नए फीचर्स के साथ आपके साथ हम ज्वाइन करेंगे। एक आ, हमारे नेक्स्ट जनवरी में, सेकेंड जनवरी से हमारा Tableau and B I tools का ट्रेनिंग स्टार्ट होने वाला है। अगर आप ज्वाइन करना चाहें तो आप मेरी website I P T India dot com पर जाके डेमो क्लासेस का फॉर्म भर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और भी Excel और बाकी चीज़ों की वीडियो के लिए आप मेरी यूट्यूब चैनल पर जाके I P T India को सर्च करेंगे तो मेरे चैनल के सारा वीडियो जो कि तकरीबन दो हज़ार के आसपास वीडियोज हैं वो आपको मिल जाएगा Excel, V B A, Access, Tableau and B I tools के ऊपर। और क्लासेस लेनी हो, कुछ पूछना हो तो आप मेरे मोबाइल नंबर है इस पर कॉल करके पूछ सकते हैं। Thank you watching this video, have a nice day.